My channel. आज हम पढ़ेंगे PV diagram on multi stage air compressor. इसमें Multi Stage Air compressor में हम pv diagram पढ़ेंगे। pv diagram में जो कि प्रेशर एक वर्टिकल लाइन होता है और एक वॉल्यूम होता है जो कि हॉरिजॉन्टल लाइन लेते हैं, वी से नोट करते हैं। और पी और वी को मिला करके ये pv diagram बनता है, जो कि आप डायग्राम में देख रहे होंगे। इस टाइप से डायग्राम pv diagram बनता है। सबसे पहले तो इनटेक प्रेशर यहाँ पर होता है एट पॉइंट पर, जिसको हम पी वन और पी एस से नोट करते हैं। इसके बाद फिर एक इंटरमीडिएट प्रेशर होता है जिसको पी टू से नोट करते हैं सेवन पॉइंट पे, और एक डिलीवरी प्रेशर होता है जिसको हम पी थ्री से या पी डी से सप्लाई वो करते हैं। जो पी वन होता है वो होता है इनटेक प्रेशर या फिर पी एस मतलब सप्लाई प्रेशर होता है, जो प्रेशर सप्लाई होता है यहाँ से। इसके बाद इंटरमीडिएट प्रेशर होता है, बीचों बीच एक प्रेशर लगाया जाता है इंटरमीडिएट प्रेशर, जिसको पी टू से डिनोट करते हैं। इसके बाद पी थ्री होता है जो कि डिलीवरी प्रेशर होता है, जो कि लास्ट पॉइंट में जो स्टेज पर प्रेशर हाई प्रेशर होता है। इसके अलावा इसमें एक लो प्रेशर होता है, एक हाई प्रेशर होता है। एट टू वन और सेवन टू फोर ये जो स्टेज होती है ये लो प्रेशर में के लिए नोट करते हैं। इसके अलावा seven to four and five to six तो ये होता है, ये हाई प्रेशर के लिए होता है। तो एच पी जो है हाई प्रेशर के लिए और एक लो प्रेशर के लिए होता है। इसके अलावा यहाँ से वन पॉइंट से टू पॉइंट से होती हुई नाइन पॉइंट के लिए जाता है, जो कि ये हाई प्रेशर में होता है और जो कि P V equal to C के बराबर होता है, pressure volume equal to constant होता है। इसके अलावा जो यहाँ से तीन पॉइंट जाते हैं, एक हम इसमें जाता है टू टू थ्री, एक फोर टू फाइव जाता है। टू टू थ्री में परफेक्ट इंटरकूलिंग होता है, इंटरकूलिंग जो होता है इंटरकूलिंग से हो जाता है। इसके अलावा जो फोर टू फाइव जाता है वो विदाउट इंटरकूलिंग में जाता है, बिना कोई इंटरकूलिंग से होते हुए। So two to three and three to four होता है वो पॉलीट्रोपिक होता है, P V to N equal to C के बराबर होता है। ये पॉलीट्रोपिक प्रोसेस होती है, पॉलीट्रोपिक में आता है P V to N equal to C, जहाँ पर पी प्रेशर है, वी वॉल्यूम और एन है नंबर ऑफ इंडेक्स, और सी होता है कांस्टेंट होता है, P V to N equal to C होता है। और जो ये होती है one two two, two to nine के लिए जो डॉटेड लाइन गई हुई है ये P V equal to C के बराबर होती है। ये लो प्रेशर के लिए भी जाती है और हाई प्रेशर के लिए जाती है। इसके अलावा जब स्टेज इसमें स्टेज होती है, स्टेज में इसमें सबसे पहले इसमें इंटेक प्रेशर आता है या प्रेशर सप्लाई होता है एट टू वन में, वन से टू के लिए या वन से दो लाइन के लिए गया, वन से टू एंड वन से फोर के लिए। यहाँ से जा कर के फिर ये सेवन के लिए होता है जो कि एक इंटरमीडिएट प्रेशर होता है, यहाँ से इंटरमीडिएट प्रेशर आता है और पी टू के लिए, और जो ये होते हुए कहाँ पर जाता है टू एंड फोर के लिए जाता है। तो एक टू से थ्री के लिए मिल जाता है, इसमें तीन लाइन गई हुई है, और एक टू से नाइन के लिए और फोर से फाइव के लिए जो ये होता है टू टू नाइन के लिए जाती है लाइन, उसको हम P V equal to C होता है, pressure volume equal to constant के बराबर होता है। इसके अलावा एक जो बीच की लाइन गई हुई है टू टू थ्री के लिए, ये परफेक्ट इंटरकूलिंग से होते हुए जाता है, एक इंटरकूलिंग होता है उससे होते हुए जाता है। तो इसका ये पॉलीट्रोपिक प्रोसेस होती है, P V S to N equal to C के बराबर होता है। इसके अलावा जो फोर टू फाइव जाता है वो विदाउट इंटरकूलिंग से जाता है, विदाउट इंटरकूलिंग, कोई इंटरकूलिंग नहीं लगाया जाता इसमें, तो P V S to N equal to C के बराबर होता है। और ये क्या होता है, लो प्रेशर से हाई प्रेशर में जाता है। ये जो होता है ये लो प्रेशर होता है, ये हाई प्रेशर होता है एच पी। और यहाँ पर क्या होता है, लास्ट में जो बताया गया है डिलीवरी प्रेशर या फिर पी एस पी थ्री होता है जो जिस जो वो सिक्स टू फाइव के लिए, ये सिक्स नाइन फाइव जो थ्री फोर जो दिया हुआ है ये डिलीवरी प्रेशर के लिए होता है। सो इसमें दो कंडीशन होती हैं, eight to one, one to four, four to seven जो होता है वो लो प्रेशर होता है एल पी के लिए, और seven to four, four to five, five to six ये हाई प्रेशर के लिए होता है एच पी के लिए। इस टाइप से pv diagram बनाया जाता है, जो कि आपको डायग्राम दिख रहा है। Multi stage air compressor के लिए कुछ कंडीशनें होती हैं, कुछ केसेज होते हैं, जैसे आइडियल कंडीशन आप multi stage air compressor. Case number first, single stage compressor. सबसे पहले इसमें हम जानेंगे सिंगल स्टेज air compressor में क्या होता है। Earlier started cycle eight to one to five to six is that the single stage air compressor neglecting clearance for this cycle. इस साइकिल के द्वारा eight to one, one to five, five to six, जो कि हम डायग्राम में देखेंगे, डायग्राम में बताया गया है eight to one, one to five, five to six, ये जो होता है सिंगल स्टेज air compressor के लिए होता है, जो कि हम पहले भी पढ़ चुके। So as earlier started eight to one to five to seven is that the single stage air compressor neglecting clearance, इसमें क्लियरेंस को नेग्लेक्ट किया जाता है। सो फॉर दिस साइकिल होती है work done W equal to N upon N minus one, P one V one, P five upon P one base to N minus one upon N minus one. ये इसका फार्मूला होता है वर्क डन के लिए, तो ये फार्मूला हमको याद करना पड़ेगा। W equal to N upon N minus one, P one V one, P five upon P one base to N minus one upon N minus one. Delivery temperature जो होता है वो टी फाइव होता है, टी फाइव इक्वल टू हो जाता है T one into P five upon P one base to N minus one upon N, क्योंकि ये जो होता है वो होता है T five upon T one equal to जो होता है वो होता है P five upon P one base to N minus one upon N होता है ये टेम्परेचर का रेशियो के हिसाब से। और अगर हम टी फाइव निकालें तो ये टी वन जो होता है वो यहाँ पर पहुँच जाता है, तो ये मल्टीप्लाई में आ जाता है, तो इसलिए हम इसको डायरेक्ट लिख सकते हैं T five equal to T one P five upon P one base to N minus one upon N. ये हो जाता है डिलीवरी टेम्परेचर।
T five. इसमें अब हम पढ़ेंगे case number second. Case second जो होता है वो होता है टू स्टेज compressor के लिए। टू स्टेज compressor में दो चीज़ें होती हैं, एक होता है विदाउट इंटरकूलिंग और एक होता है with in intercool perfect intercooling, जिसमें इंटरकूलिंग का इस्तेमाल नहीं होता है और एक में इंटरकूलिंग का इस्तेमाल होता है, जो कि आपने डायग्राम में भी देखा हुआ है, pv diagram में। सबसे पहले हम जानेंगे फर्स्ट केस है विदाउट इंटरकूलिंग। विदाउट इंटरकूलिंग जो होता है वो eight to one to four to seven, ये लो प्रेशर साइकिल के लिए यूज होता है, जो कि आपने डायग्राम में देखा है, एल पी लिखा होगा। Seven to four, four to five, five to six, ये हाई प्रेशर साइकिल के लिए होता है। तो इसमें दो साइकिल के लिए होता है, eight to one to four to seven low pressure cycle, seven to four to five to six ये हाई प्रेशर साइकिल होता है। For this arrangement work done, इसके लिए अरेंजमेंट का वर्क डन का फार्मूला हो जाएगा W equal to N upon N minus one P one V one P four upon P one base to N minus one upon N minus one, यहाँ plus N upon N minus one P four V four P five upon P four base to N minus one upon N minus one. ये हो जाता है इसका फार्मूला अरेंजमेंट, इसके लिए लो प्रेशर के लिए और हाई प्रेशर के लिए। सो ये हो जाएगा वन और फोर के लिए और फोर और फाइव के लिए। तो इसमें दोनों ऐड कर दिए तो N upon N minus one P one V one P four upon P one base to N minus one upon N minus one plus N upon N minus one P four V four P five upon P four base to N minus one upon N minus one. फिर करते हैं second with perfect intercooling. Perfect intercooling के लिए भी दो कंडीशनें होती हैं, एक eight to one to four to seven ये लो प्रेशर साइकिल के लिए होता है, seven to two, two to three to six ये हाई प्रेशर साइकिल के लिए होता है। एच पी और एल पी के लिए होता है, जो कि हमने अभी pv diagram में पढ़ा हुआ है। ये एच पी के लिए होता है, ये एल पी के लिए होता है। तो eight to one to four to seven low pressure cycle के लिए और seven to two, two to three to six high pressure cycle के लिए। तो फॉर दिस अरेंजमेंट तो W equal to N upon N minus one P one V one P four upon P one base to N minus one upon N minus one plus N minus one N upon N minus one P two V two V three upon P two base to N minus one upon N minus one. ये वन और फोर के लिए होता है, ये वन और टू के बीच में होता है, तो इसके हिसाब से इसको बना सकते हैं। इसमें क्या करते हैं, डिलीवरी टेम्परेचर निकालते हैं। तो डिलीवरी टेम्परेचर is given by T three upon equal to T two P three upon P two base to N minus one upon N होगा। तो टी वन इक्वल टू क्या हो जाएगा, क्योंकि T two equal to T one होता है तो T one into P three upon P two base to N minus one upon N हो जाता है।
Given by delivery temperature क्या हो जाएगा इसमें, T three equal to T two P two three upon P two base to N minus one upon N के बराबर। क्योंकि T two equal to T one के बराबर होता है, इसलिए टी वन इसके लिए टी थ्री इक्वल टू हो जाएगा, टी टू की जगह पर टी वन पुटअप कर देंगे और P three upon P two base to N minus one upon N हो जाएगा। Now since T two equal to T one then P two V two equal to P one V one के बराबर होता है। Also P four equal to P two होगा। सो इंसर्टिंग इक्वेशन, जिस भी इक्वेशन उसमें इंसर्ट करेंगे तो W equal to N upon N minus one P one V one P two upon P one base to N minus one upon N plus P three upon P two base to N minus one upon N minus two. ये वर्क डन हो जाएगा सेकंड स्टेज के लिए। सेकंड केस नंबर थर्ड है multi stage air compressor है। ये जो है ये multi stage air compressor के लिए, multi stage air compressor में क्या होता है, from the analysis of compressor, so for the first stage compressor, first stage compressor में क्या होगा, W equal to N upon N minus one P one V one P two upon P one base to N minus one upon N minus one. इसी टाइप से for a two stage compressor के लिए हो जाएगा डब्ल्यू इक्वल टू, यहाँ पर जो एन होता है यहाँ पर टू एन का हो जाएगा, तो two N upon N minus one P one V one P three upon P one base to N minus one upon यहाँ पर टू एन हो जाएगा माइनस वन, यहाँ पर पी थ्री और अपॉन पी पी वन हो जाएगी, टू स्टेज एयर कंप्रेसर के लिए हो जाएगा। इसके बाद इसके बाद एयर कंप्रेसर के लिए W equal to N upon N minus one P one V one P three upon P one base to N minus one upon two N minus one होगा। It seems reasonable to assume therefore that for a three stage machine, three stage machine के लिए क्या हो जाएगा, W equal to three N upon N minus one P one V one P four upon P one हो जाएगा, यहाँ पर N minus one upon three N हो जाएगा माइनस वन। इस टाइप से आगे भी जितने भी हम इसमें कंप्रेसर लगाते जाएंगे उसी टाइप से इसमें होता, इसमें जितने भी कंप्रेसर लगाएंगे तो इसी टाइप से हम इसमें करेंगे। For X stage compressor, X stage compressor के लिए क्या होगा, W equal to X into N upon N minus one P one V one P base to P X one plus one upon P one N minus one upon X N minus one. इस टाइप से इसमें कंटिन्यू जुड़ता जाएगा। थ्री है तो यहाँ फोर के लिए आएगा तो फोर हो जाएगा, यहाँ पर फोर प्लस वन फाइव हो जाएगा और पी वन रहेगा और यहाँ एन माइनस वन अपॉन क्या हो जाएगा, यहाँ पर फोर एन हो जाएगा। तो इस टाइप से कंटिन्यू आगे बढ़ता जाएगा, इसी टाइप से वर्क डन निकालेंगे और multi stage air compressor के लिए। Multi stage air compressor के लिए एक डब्ल्यू इक्वल टू ये हो जाएगा सिंगल स्टेज के लिए, फिर टू स्टेज के लिए, थ्री स्टेज के लिए, और नेक्स्ट आगे जो स्टेप आती जाएगी इस टाइप से फॉर्मेट में होता जाएगा वर्क डन निकालने का। तो इसके लिए मेन फार्मूला ये है, X into N upon N minus one, P one V one यहाँ पर हो जाएगा P X plus one upon P one base to N minus one upon X into N minus one. तो जितने भी स्टेज पे हम जाते जाएंगे उस टाइप से इसमें चेंजेस होता जाएगा। थ्री है तो थ्री एन, अगर फोर आएगा तो यहाँ पर फोर इंटू एन आ जाएगा अपॉन एन माइनस वन हो जाएगा पी वन बी वन, और यहाँ हो जाएगा P five upon P one base to N minus one upon four N हो जाएगा और माइनस वन हो जाएगा। इस टाइप से ये कंटिन्यू हो जाएगा। फाइव सिक्स जितने चाहे स्टेज हो सकते हैं, इसी को हम multi stage air compressor बोलते हैं। वर्क डन निकालने का ये फार्मूला होता है।